Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Bihar ki shadiyo में बनने वाली moong dal ki kheer की रेसिपी, जिसे मकुटी के नाम से जाना जाता है। मकुटी की रेसिपी बहुत ही आसान है। सिंपल सी रेसिपी के साथ बहुत ही बढ़िया मूंग दाल और चावल की खीर बनकर तैयार होती है। उम्मीद है आपको इस डेजर्ट की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस मज़ेदार सी खीर को कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। मकुटी बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल और चावल बॉईल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर तीन tbsp मूंग दाल ली है। मूंग दाल को हमने पानी से अच्छी तरह धोकर एक घंटे के लिए भिगो दिया था। और इसी के साथ हमने यहाँ पर लिए हैं डेढ़ tbsp चावल। चावल को भी हमने अच्छे से वॉश करके एक घंटे के लिए भिगो दिया था। तो हमें यहाँ पर दाल की आधी क्वांटिटी में चावल लेने हैं, यानी कि तीन tbsp दाल के लिए हमने डेढ़ tbsp चावल लिए। रेगुलर घर में हम जो चावल इस्तेमाल करते हैं आप वो भी ले सकते हैं या फिर खीर के चावल ले लें। अब हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर दाल और चावल को पाँच मिनट के लिए और बॉईल करेंगे। एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पर और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर हमने दाल और चावल को अच्छे से बॉईल कर लिया। और अब हम दाल और चावल को चम्मच की मदद से मैश कर लेंगे। तो हमें इसे इस तरह से चम्मच से चलाते रहना है और इसे इस तरह से मैश करेंगे कि ये थोड़े दरदरे रहे। दाल और चावल का फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे, इसे थोड़ा दरदरा रखेंगे। और अब हमने एक हेवी बॉटम पैन में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम दूध को पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। इसे एक बार चला लेंगे और लो फ्लेम पर पकने के दौरान भी हम इसे बीच में चेक कर लेंगे ताकि दूध नीचे ना लगे। पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पर दूध को पकाने के बाद आप देखेंगे कि दूध का थोड़ा सा हिस्सा रिड्यूस हो चुका है। तो इस स्टेज पर हम इसे एक बार चला लेंगे और हमने जो दाल और चावल का दरदरा पेस्ट बनाकर रखा है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। दाल और चावल का पेस्ट ऐड करते के साथ ही हम इसे तुरंत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लगातार चलाते हुए इसे मिलाएंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़ जाए। दाल चावल को हमने दूध में अच्छे से मिला लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे मावा यानी कि खोया। तो हमने यहाँ पर 100 ग्राम मावा लिया है और मावे को ग्रेट करके हमने इसे भून लिया है। मावे को भून कर ऐड करेंगे तो इसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसकी गुठलियाँ ना बन जाए।
तो आप देख सकते हैं कि हमने मावे को भी दूध में अच्छे से मिला लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें एक चुटकी केसर डाल देंगे। वैसे केसर यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है। खीर को बढ़िया सा टेस्ट, टेक्सचर और कलर देने के लिए हमने यहाँ पर केसर डाला है। खीर को कलर देने के लिए आप यहाँ पर केसर को स्किप करके येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं। और अब हमें इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि इसमें गाढ़ापन ना आ जाए। तो हमने इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर 15 मिनट के लिए पका लिया है और आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। और इस स्टेज पर हम इसमें फ्लेवर के लिए एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो हमने यहाँ पर थ्री बाई फोर्थ कप यानी कि पौना कप चीनी ली है। वज़न के हिसाब से ये डेढ़ सौ ग्राम चीनी है। आप यहाँ पर चीनी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी मेज़र कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे और कुछ देर तक इसे थोड़ा और पकाएंगे। चीनी और इलायची पाउडर डालकर हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लिया है और इसी के साथ हमारी मकूटी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कि हमने इसकी कंसिस्टेंसी को कुछ ऐसा रखा है। इससे ज़्यादा हम इसे गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे और सर्व करेंगे। आप इसे फ्रीज़ में ठंडा करने के बाद सर्व करेंगे तो ये बहुत बढ़िया लगती है। तो आप देख सकते हैं कि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी और गाढ़ी हो गई है। तो मकुटी को सर्व करते वक्त हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर सिर्फ बादाम से गार्निश किया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।